हेलो, तो आज हम एक नए टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं, evolution of the computer. Evolution means evolve होना। इवॉल्व होना का सिंपल मतलब है कि जो चीज़ पहले थी अब वो उससे काफ़ी डेवलप्ड होके एक उसी की बेटर वर्जन में आ गए, ताकि मोर ज़्यादा एफिशिएंस हो, प्रॉपर वर्क कर पाए, उसको बोलते हैं एवोल्यूशन। लाइक आप ह्यूमन बीइंग बोल सकते हो, पहले हम बोलते हैं कि सिंग-, सिंगल सेल से आए थे, तो तब हम क्या थे, बोलते ना इंसान बंदर से आए, तो बंदर से हम इवॉल्व होके ह्यूमन बीइंग बने, तो हम उससे इवॉल्व हुए। ह्यूमन बीइंग जो बंदर थे वो इतने इंटेलिजेंट नहीं थे, इतने हमारी तरह एफिशिएंस नहीं थे जितने हम हैं, तो मतलब इवॉल्यूशन हुई। तो वैसे ही कंप्यूटर जो पहले था अभी जो है उसमें कितनी चेंजेस आई वो अब हम पढ़ेंगे। उसका पढ़ने का सिंपल फायदा ये होता है कि आप जान पाओ जो पहले था वो कैसे सोच गई कि वैसा बनाया, और अब जिस एरा में हम है कितना डिस्टेंस हमने ट्रेवल किया। क्यों? क्योंकि कंप्यूटर की एवोल्यूशन जो थी वो एक दिन का काम नहीं है। हमें तो लगता है कि ठीक है आज है तो बना हुआ दिख गया, but they have a long time hard work, काफी लंबे समय का हार्डवर्क है। तो सबसे पहले तो एवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर हम दो एरा में डिवाइड करेंगे, मैकेनिकल एरा और एक एनालिटिकल एरा। मैकेनिकल में जो मैकेनिकल कंप्यूटर थे, अभी मैंने एबेकस और नेपियर सिर्फ दो ही लिखे, बाकी सारे मैं अगले डिस्कस करूंगा। क्यों? क्योंकि आज मैंने सिर्फ एक ही को डिस्कस करना है डीप में, उसका है एबेकस। सिर्फ पहले को हम डीप में डिस्कस करेंगे, उसके बाद वालों को नहीं करेंगे। सिर्फ उसके बाद आपका, अ, इसका इन्वेंट किसने किया है, कहाँ पे हुआ है और इसके फीचर्स क्या है, थोड़े बहुत एप्लीकेशंस क्या है, बस इससे ज़्यादा हम नहीं पढ़ेंगे क्योंकि क्वेश्चन आता नहीं है। बट एबेकस को इसलिए पढ़ेंगे क-, ताकि आपको एक कंसेप्ट हो जाए मोटा-मोटा कि हाँ पहले एक्चुअली में फर्स्ट वाला था तो चलता कैसे था, काम कैसे करता था। थोड़े एक हर बंदे को क्यूरियोसिटी होती है जानने की, और कभी-कभी क्वेश्चंस भी बन जाते हैं इसके एबेकस से, इसलिए मैं थोड़ा इसको हल्के से डीप में पढ़ाऊंगा। ओके, तो फिर एनालिटिकल इंजन या मार्क वन, इनेक, यूनिवेक, ये सारे हम साथ साथ डिफाइन करेंगे डीप में। बस एबेकस हम पढ़ेंगे अभी। ओके, एबेकस ये क्या था? फर्स्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस था, फर्स्ट कैलकुलेटिंग डिवाइस, पहले कैलकुलेटिंग था। क्या करता था ये calculating? Add, adding plus subtracting, spelling ये क्या बोलते हैं, राइटिंग देख लेना क्योंकि हर बुक में मिल जाएगी, आप कंसेप्ट समझो बस। Adding, subtracting plus square root भी निकालता था। स्क्वायर रूट मैथ वाले बच्चे तो अच्छे से जानते होंगे square root. First calculating device, adding करता था, सब्सट्रैक्टिंग करता था और स्क्वायर रूट। और इन, इसका इन्वेंट किसने किया था, कब हुआ था, कौन सी, चाइना ने किया था, कब, 1602 में। ओके, उसके बाद इसका हम आपको एक डायग्राम से समझाएंगे कि दिखता कैसे था, ताकि आपको एक प्रॉपर कंसेप्ट हो जाए अबाकस का। सिर्फ हम फर्स्ट को ही डिफाइन करेंगे, उसके बाद हम किसी की डायग्राम नहीं देखेंगे, किसी को इतने अच्छे से नहीं देखेंगे, सिर्फ पहले को, ताकि आप एक कंसेप्ट हो जाए कि बेसिकली था कैसे पहले कंप्यूटर। ओके, तो सबसे पहले तो ऐसे था, एक वुडन फ्रेम के अंदर था। ये क्या है? वुडन फ्रेम है, क्योंकि उस टाइम मेटल तो होते नहीं थे, तो इसलिए उस टाइम लकड़ी काफी होती थी, तो वुडन फ्रेम का कंप्यूटर बना दिया है। यहाँ पे बीच में ये क्या है? हॉरिजॉन्टल है, बाकी क्या होते थे? वर्टिकल, मल्टीपल रॉड्स लगे, इनको रॉड्स बोलते हैं। इनको बोलते हैं क्या? जैसे ये यहां से, तो इसको कौन सा रॉड बोलेंगे? ऐसे है तो वर्टिकल, ओके, वर्टिकल रॉड्स, और ये हॉरिजॉन्टल रॉड्स। गुड, ये वर्टिकल रॉड्स, ये हॉरिजॉन्टल रॉड्स, और बाहर से वुडन फ्रेम, लकड़ी का बना होता है ये फ्रेम। इसके अंदर होते हैं ब्रेड्स, नीचे चार ऊपर दो, सेम पैटर्न होता है। हालांकि ये तीन लाइन नहीं होती, और भी लंबा होता है ये। अब मैंने जस्ट समझाने के लिए बताया होगा कि कैसा एक्चुअली में इसका आउटलाइन था। ऊपर दो और नीचे चार, और जो नीचे वालों की एक सिंगल जो ब्रेड है, नीचे वाला सिंगल ब्रेड, इसकी वैल्यू है सिंगल की, इसको बोलते हैं लोअर ब्रेड, इसको क्या बोलते हैं? लोअर ब्रेड, इसको upper bread. Okay, lower bread की एक कितनी वैल्यू है सिंगल की? सिर्फ वन वैल्यू। कितनी? मतलब एक सिंगल एक के बराबर है, ये एक के बराबर है, ये भी एक के बराबर है, ये भी एक के बराबर है, बट ऊपर वाला कितने के बराबर है? सिंगल पांच के बराबर है, ये पांच के बराबर है। तो मतलब ऊपर कितनी वैल्यू आ गई? एक में पांच, दूसरे में पांच, तो मतलब दस। ऊपर में दस, नीचे में सबको मिला दो तो चार वैल्यू। समझाई? कंफ्यूज नहीं होना। एक में एक, दो, तीन, चार, वैसे इसमें एक, दो, तीन, चार, मतलब सब में एक में एक वैल्यू है। किसमें? लोअर में, नीचे वाले ब्रेड में। ऊपर वाले में इसमें पांच, इसमें पांच, इसमें पांच, मतलब सिंगल में पांच है जो इससे लाइन से ऊपर है। यहाँ पे वैल्यू पॉइंट है, वैल्यू पॉइंट यहाँ पे जो बीच में इसको क्या बोलते हैं? वैल्यू पॉइंट। ओके, इसको बोलते हैं वैल्यू पॉइंट। वुडन फ्रेम है, सारा समझाया, हॉरिजॉन्टल रॉड है, ये वैल्यू पॉइंट है बीच में, जहां पे जंक्शन है, किसकी जंक्शन में? हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल लाइंस की जंक्शन है, वहां पे वैल्यू पॉइंट है। इतना कंसेप्ट हुआ क्लियर। अब ये जो ब्रेड्स होते थे ये किसके बने होते थे? बेसिकली ये एक मिट्टी के बने होते थे, मिट्टी और पानी को मिक्स करके धूप में सुखा के, अभी भी गांव में इसका यूज होता है, कोई लस्सी वगैरह बनाता है तो उसको मिट्टी और पानी का बन के वो सुखा के कुछ ऐसा कुछ प्रोसेस करते हैं, उसके बाद वो एक स्ट्रांग बन जाता है। तो वैसे ही ये भी उसी से बनाए जाते थे। क्यों? क्योंकि उस टाइम मेटल तो इस तरह का होता नहीं था, इस तरह की इंडस्ट्रियलाइजेशन तो होती नहीं थी, तो इसी से काम चलाते थे। अब होता क्या है, जैसे एग्जांपल करो, अगर कोई कैलकुलेशन मुझे दे, अगर इस कैलकुलेटर पे करने के लिए दे, आजकल करे तो वहां तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, फाइव प्लस फाइव लिखे तो हो गया। अब जैसे कोई कैलकुलेशन दे, फाइव प्लस लेट करो, कोई भी कैलकुलेशन रख लो, फाइव प्लस थ्री कर लो, ओके, फाइव प्लस थ्री तो कितना होता है, नॉर्मल कैलकुलेट कर, करो तो कितना होता है, एट, ठीक है। लेकिन जब हम इसमें करेंगे तो कुछ अलग वे में करते हैं, बहुत इंटरेस्टिंग है, सुनो। फाइव मतलब इसमें आपने किसी में भी एक में आप कर सकते हो, जैसे हमने इसको लिया, ऊपर की वैल्यू फाइव है तो मतलब फाइव ये, इसको यहां से नीचे प्रेस करना है, या देखो यहां से नीचे प्रेस करके इसके साथ टच कराना है, किसके साथ, वैल्यू पॉइंट के साथ, ओके। प्लस थ्री, तो इस ब्रेड को एक ऊपर टच किया इसके साथ, फिर दूसरे को, इन तीनों को आप जोड़ के एक साथ इसके साथ टच करोगे तो एक तो कर दिया ऊपर से पांच, इसके पांच वैल्यू आ गया, नीचे से इन सबको तीनों को जोड़ के एक साथ इसके साथ ऊपर टच करना है। तो जब इसके साथ टच होगा तो वैल्यू पॉइंट के सामने एक आपको नंबर दिख जाएगा कि कितना आया, आठ आया, समझे। मतलब जैसे फाइव करना है, इसको नीचे वैल्यू पॉइंट पे लाना है और इस सिंगल को, जैसे अगर फाइव प्लस वन होगा तो एक को टच करना है, टू होगा तो दो को करना है, हमें तीन बोला है तो हमने तीन को टच करना है, चार होगा चार, पांच होगा तो ये चार भी करना है, एक कर देना, एक छह, ये ऐसे ऐसे this process will be continue. कोई कंफ्यूजन नहीं, मतलब सिंपल है कि उस टाइम पे इस तरह के रॉड्स, क्वेश्चन आता है ना कि रॉड्स और जो आपके रॉड्स है वो किस में यूज हुए, तो इसमें हुए। उसके बाद आपका पूछ सकते हैं हॉरिजॉन्टल रॉड, वर्टिकल रॉड्स किस में है। हालांकि इस तरह के डीप क्वेश्चंस नहीं आते हैं, बहुत कम आते हैं, कभी-कभी आ जाते हैं एक्सेप्शन, लेकिन आते कम है। लेकिन बेसिक फाउंडेशन के लिए कंसेप्ट जो बिल्ड होता है ना, वो यहां से बिल्ड होता है, ताकि आप एबाकस को अच्छे से जानोगे पहला कंप्यूटर कैसा था, जो पहला आपका कैलकुलेटिंग डिवाइस क्या था, जो एडिंग और सब्सट्रैक्टिंग करता था वगैरह, वैसे ही माइनस प्लस, वैसे ही स्क्वायर रूट निकालते हैं इसमें। अब वो मैं इसलिए नहीं समझा रहा हूं क्योंकि काफी कंप्लेक्स टॉपिक हो जाएगा वो, जो आपकी काम का बिल्कुल नहीं है। इवन ये मैंने आपको एक बेटर उससे निकल के थोड़ा पढ़ाया है जो आपका प्रॉपर सिलेबस था, ताकि एक आपका कंसेप्ट अच्छा प्रॉपर बिल्ड हो। ओके, तो ये आपका कंसेप्ट था एबैकस, जो, अ, ये इन्वेंट चाइना ने किया था 1662 में। एक्चुअली में सिर्फ चाइना ने नहीं किया, बाकी बड़े सारे कंट्री ने किया था, अपने अपने हिसाब से हर कंट्री इसको चला रही थी। मेसोपोटामिया उस टाइम होता था, जो ईरान वगैरह एरिया में उनका अपना यूज होता था, फ्र-, फ्रेंच वगैरह में इस तरह का उन्होंने भी बनाया था, लेकिन चाइना में नोट किया गया उस टाइम कि सबसे पहले बनाया गया, तो इसलिए चाइना का इन्वेंट है। ओके, तो काफी इंटरेस्टिंग टॉपिक था एबैकस। तो इसके बाद आपका पास्कलाइन आ गया, तो उनको हम इतने डीप में नहीं पढ़ेंगे, ऊपर ही कंफर्म। Okay, thank you.